हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या दिखा रही हूँ, तो ये है छऊ नाच में जो मुकुट पहनते हैं, छऊ नाच, वो मुकुट बनाते हैं ये लोग, ठीक है। ये गांव का नाम है मुखोश ग्राम। ये अयोध्या पहाड़ के बीच में बसा हुआ एक गांव है, जहाँ पे लगभग सौ परिवार रहते होंगे, सौ डेढ़ सौ परिवार रहते होंगे। और यहाँ मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी ये लोग का काम है, ये लोग का बिजनेस ही है ये। मतलब इन लोगों ने इसको एक बिजनेस की तरह अपना आ, करते हैं और इसको सप्लाई करते हैं। मतलब लाइक जैसे इन लोगों से बात करके पता चला कि इन लोग का जो मुकुट है वो ऑर्डर आता है इन लोगों को इंटरनेशनल या फिर साउथ के मूवीज़ में बहुत सारे ये लोग यूज़ करते हैं, या फिर कुछ भी प्रोग्राम होता है ना तो उसमें नाच होता है, छऊ नाच, तो वो ये लोग देते हैं वहाँ पे ऑर्डर, मतलब मिलता है इन लोगों को और बना के वो लोग देते हैं, छऊ नाच में यूज़ करते हैं। और बहुत सारे लोग का क्या है, अपने घर में ना डेकोरेटिव के तौर पे रखते हैं, डेकोरेट डेकोरेटिव पीस के तौर पे। तो इस तरह से इन लोग मतलब इस चीज़ को बना के, और ये अपने हाथों से इन लोग बनाते हैं। इन लोग का कला, इन लोग का पेंटिंग इतना अच्छा है। जैसे आप देख सकते हैं ये भैया जो है आ, कितना देर मतलब इतना कम टाइम में वो इतना सुंदर पेंटिंग कर ले रहे हैं, मतलब बना ले रहे हैं। तो इन लोग इसी का बिजनेस करते हैं और यही बनाते हैं, इसी से इन लोग का जीवन यापन होता है। और आप लोग देखिए ये भैया जो हैं कितना सुंदर बना लिए हैं, पेंटिंग कर लिए हैं। और इन लोगों का बनाने का जो तरीका है वो पहले वो सांचा बनाते हैं इसका, मुकुट का, उसके ऊपर से कागज़ को गीला करके मतलब उसमें गोंद डाल के उसको अच्छा से मथ लेते हैं। उसके बाद फिर उसके ऊपर से वो लेप लगाते हैं, मतलब सांचा के ऊपर से वो लेप लगाते हैं उसका। उसके बाद जब वो लेप सूख जाता है कागज़ और गोंद का, उसके बाद इन लोग छोटे-छोटे कपड़े काट के रखते हैं, उसके ऊपर से मिट्टी का लेप लगा के मतलब मिट्टी में घोल देते हैं। एक्चुअली यहाँ पे बनाते हुए हम लोगों ने देखा भी, मैं वीडियो लेना शायद भूल गई। उसमें पतले पतले कपड़े टुकड़ा करके रखते हैं, काट के रखते हैं और उसका लेयर दर लेयर उस पर चढ़ाते जाते हैं ताकि उसका सांचा जो रहे, उसका मुकुट का जो सरफेस रहे वो प्लेन बने। इस वजह से वो लोग ऐसे करते हैं, दो तीन लेयर उसका चढ़ाते हैं। फिर जब वो सूख जाता है तब फिर वो लोग ऐसे कलर से पेंटिंग करते हैं सुंदर सा। तो कितना सुंदर लग रहा है ना, देखिए आप लोग देख सकते हैं।
फिर यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे बगल में ही ढेर सारे बच्चे इकट्ठे हुए थे, बड़े भी थे और ये शायद कोई फॉरेनर थे, जादूगर लग रहे थे। तो अपना जादू दिखा रहे बच्चे के साथ मज़े कर रहे। एक्चुअली ये कोई जादू नहीं था, मतलब शायद जादूगर ही होंगे, लेकिन इस टाइम पे जब हम लोग देख रहे थे तो वो कोई जादू नहीं दिखा रहे थे, वो मज़े कर रहे थे बच्चे के साथ में, कुछ कुछ नए नए ट्रिक्स दिखा के उनको हंसा रहे थे। उसके बाद फिर हम लोग गए, कुछ दुकान भी ऐसे थे जिसमें बहुत सारे मतलब हैंडमेड चीज़ थे बना हुआ, जैसे आप देख सकते नारियल का छिलका जो ऊपर का होता है हार्ड सरफेस, उससे उससे वो कप बना हुआ था, कप, चम्मच और लकड़ी के बहुत सारे आइटम्स बने हुए थे। इसमें लक्ष्मी गणेश भी थे देखिए, फिर चम्मच थे, फिर आपका बहुत सारे चीज़ें थे मतलब घर के डेकोरेटिव के लिए। इसमें से मैंने बहुत सारी चीज़ें लिए भी हैं, मैं आपको वो भी दिखाऊंगी। उसके बाद लेडीज़ के बहुत सारे सामान थे, आइटम्स थे, मतलब जैसे चूड़ियाँ थी और इयररिंग्स थी और भी बहुत सारी चीज़ें थे। तो वो सब तो मैंने नहीं लिया, बट कुछ कुछ ली हूँ, वो मैं दिखाऊंगी। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी और आप लोगों में से कौन-कौन ये जगह घूम चुका है ज़रूर बताना, और जो नहीं घूमे हैं जिनको देख के अच्छा लगा वो भी कमेंट्स में बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस जगह को देख पाएँ, इस अद्भुत गांव के बारे में जान पाएँ। Thank you, bye bye.